नमस्कार दोस्तों श्रागत है आपका पीटेस नीज चैनल में आज इस वीडियो के अंदर गथम सिव महीमा के बारे में बताएंगे शावन मास 6 जुलाई से प्रारम हो रहा है इसमें भगवान सिव की उपासना बहुत ही लाफदायक होती है इस वीडियो के अंतरगत बताएंगे कि शावन महीना का क्या महत्तो है और हर शुमार का एक अलग महत्तो है इस वीज में आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए इस वीडियो में पूरा बताएंगे इस जानकरी हो जाने के लिए वीडियो सुरू से लेके अंत तक देखे और अगर आप इस चैनल पहले बार रहे हैं तर चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए शाथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें जिससे के हमारे वीडियो के अपडेट नोटिफिकेशन सबसे पहले कररें, आपके पास जहाए आएऔर देखते हैं इस शावन महिने में भग्वान स्युग के ऊपासनक कैसे की जाए है त्बभवान स्युग के उपासनक महिना conjunction महीणा शावन सही जुलाई चील होरा है से पुर्णे फलदाई देने वाला है इसके महत्यों के बारे में बात करते हैं कि स्रावन मां यह भगवान सीव को बहुत ही प्रिय होता है इश्कंद पुराण की एक कथाग अनुसार सनत कुमार भगवान सीव से पूछते हैं कि आपको शावन मां क्यों इतना प्रिय है तब अगर किसी भी तरह की बिवाह में अरचना रहे तो शंकल बलेगर शावन के शोमार का ब्रत किया जाना चाहिए आव या स्वास्त बाधा हो तब भी शावन के शोमार का ब्रत स्रेश्ट प्रण्यम देता है साथ 16 शोमार ब्रत का संकल सावन में लेना सबसे उत्तमान गया है अगर आपको सावन शोमवार या किसी का विर्ब्रत श्टार्ट करना है शोमवार के खास करके तो शावन महीने के 6 जुलाई से ही स्टार्ट कर देजिए सावन महीने में मुख्य रूप से स्यूलिंग की पूजा होती है उस पर जल तथा बेल पत्र अर्पित किया जाता है यह भी माना जाता है कि स्यूलिंग पूजा में केतकी के फूलों का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें भगवान स्यू नाराज हो जाते है तुलसी कवे प्रियोग भगवान स्यूलिंग पर कभी नारियल का पानी भी नहीं चड़ाना चाहिए भगवान सीजु को हमेशा कांश या और पीतल के बर्तन से ही जल चढ़ाना चाहिए आगे आपको बताएंगे कि इस शुमार के अंदर गत्र अब आपको क्या नहीं करना चाहिए जैसे कि साउन में हरी पतेदार सब्जियों का त्याब करना अच्छा माना जाता क्योंकि साउन में हरी सब्जियों में पित बढ़ाने वाला तत्तों की मात्र बढ़ जाते इसके अलावा शाउन के महीने में कीट पतों को शंख्या बढ़ जाती है जो सेहत के लिए हंकारव होते है नमबर दो है कि सिवलिंग पूरुस्ता तो समधने चाहिए इसलिए कभी भी सिवलिंग पर हल्दी नहीं चड़ानी चाहिए आगे नमबर तीसरा पॉइंट है कि सावन के महीने में श्रात्वी भोजन करना चाहिए इसमें मांस, मदिरा, प्याज और लहशुन के सेवन से बचना चाहिए सावन के महीनों में दूद भी नहीं पीना चाहिए इसलिए सावन में सिव जी का दूद से अब सेख होता है विग्यान के माने तो इन दिनों से दूद पीने से पित बढ़ाने के काम करता है सावन में बैगन खाना अच्छा नहीं माना गया है बैग्यान को करन नजरीद देखें तो सावन में बैगन में कीड़े लग जाते हैं ऐसे में बैगन का स्वास बुरा प्रभाव पड़ता है किसी का आप मानना करें और किसी भी प्रकार के बुरे विचार मान में नहीं लाना चाहिए अगर घर के दर्वाजे पर साण गाय आ जाये तो उसे मार कर भगाया नहीं बलकि कुछ न कुछ इस समय में खिलाएं क्योंकि साण को बगवान नंदी का रूप माना गया है और वही जो स्यूजी की शवारी भी है इसलिए आप सावन महीने में जो करना चाहिए वही करें और जो नहीं करना चाहिए उससे इस समय बचके रहें वीडियो को सुरुष लेकर अंतर तक देखने के धन्यवाद और हम ऐसे ही हर सुमार की खास बातें आपको हर सुमार को बताते रहेंगे